एक इंग्लिश ओफिसर्ट जो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की लोकल लाइंग्वेश सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जारती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लाइंग्वेश सिखाएगी प्रॉलम दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दो स्लीपिंग डिक्ष्णेरी यह हॉल्लूर्ड रोमेंटिक मूवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो चाथता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजएगा अब बिना किसी दरीके जब वापस आते हैं तब उन्हें जॉप दे दी चाहती है ऐसा है हमारा में क्यारेक्टर जिसका में जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की कंट्री में आया यह कंट्री उतनी डेवलब नहीं थी यहां के बहुत सारे लोगों को उसकी लाइंग्विज भिनिया दिया जॉन जब पहुचा तो जिसकी लाइंग में जाती है उसे वेलकम करने के लिए आया हुआ था जॉन को फिर उसके ऑफिसर के पास लेकर आता है जॉन के ऑफिसर का नाम है हेंडरी और हेंडरी बहुत सारे सालों से यहां रह रहा है हेंडरी उसे बुछता है कि तुम्हारे जाने पर उसे ड्रिंग देता है जॉन ड्रिंग नहीं करता है पर यह उन लोगों का डिस्रेस्पेक्ट होगा तो इसी वज़े से जॉन को ड्रिंग करना पड़ता है यह ड्रिंग एक बहुत ही ब्यूटिफुल लड़ के लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक मेन कैरेक्टर है जॉन ने उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा ड्रिंग किया उसके पास सलीमा अपने फ्रेंज के साथ नाच रही थी सब लोग फिर रिक्वेस्ट करते जॉन भी उन्हें कुछ पफॉर्म करकर दिखा है वह बोरिंग सी कोईम सुनाता है जो लोगों को पसंद ने आए फिर उसे पिक अप करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने डांस किया सब लोग इस पर बहुत असे उस आदमी का नाम में बलंस आया अगली सुबा जॉन ने जो भी किया इसे वह बहुत ही इंबरस था आज हेंड कि लिए सलीमा तुम्हें हेल्प करें कि तुम उसके साथ इंटिमेट होगे और यही बेस्ट वेह लैंगविज सीखने का क्योंकि बहुत सारी से चलता रहा है जॉन को इस सब बहुत ही गलत लगता है तो सलीमा को जानदा नहीं और यह सब नहीं कर सकता है हेंड़ी ने का हम सलीमा को फॉर्स नहीं करें उसने भी तुम ही चुना हैं हींडे अब स्वान को फॉर्स करने लगया था जोन मान गया और वह घरता है कि वह उसके साथ इंटिमेट नहीं होंगा हिंडे वे इस पर घुसा आ जाता है जौन ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर घ जाए जाए जौन एकाम बिलंसाय को देता है पर बिलंसाय ने मंकी की हेड लाए थे जौन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्ते हैं जौन यहां नहीं है और उसे कोई भी सिरेसली लेता नहीं उसे इसके बाले में कुछ करना पड़ेगा वह जब घर जाता है उसने का कि यह सब नहीं चलेगा उसने गुस्य में सलीमा को भी फायर कर दिया सलीमा भी गुष्य में बाहर निकल गए शेव जौन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वह बहुत ही अगली है उसका मजा गड़ाएंगे जौन भी फिर देखते हैं कि जौन कुछ काम के लिए हेंडरी की घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइव एजी से मिलता है एजी उसे पुछती है तुम्हारी स्लीपिंग डिशनरी कैसी है सलीमा के प्रोफेशन को स्लीपिंग डिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था उसे कुछ भी जादा फरग नहीं पड़ता यहां की ट्रेडिशन है तो उसने उसे एकसेप्ट कर लिया था रात में जौन और सलीमा एकी रूम में अलग-अलग बेड़ पर सोएं सलीमा जौन से बुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ इंटीमेट नहीं होते तो जब त जादी होगे तो तुम्हें कोई भी एकस्पिरियंस नहीं होगा जौन मजाग में गयता है कि मैं जरा क्लासेस कर लूगा जौन उसे बुछता है कि तुमने मुझे चूर्स क्यों किया सलीमा गयती है बाकी सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकल बहुत टाइम तक रह सकते हो उसके चैंपियन हो बैलंसाय कहता है कि हाँ तो जौन उसके साथ कॉम्पिटिशन करना चाहता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही एकसाइटेड हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े टाइम बात बैलंसाय उपर आ गया और जौन अभी अगरी बारते महारने लग जाते हैं आज रास सलीमा जोन को चिल्डरन के बुख से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा गा रही थी जौन के फादर जब वो चोटा था तो यहीं उसे सुनाय करते थे सलीमा कहती है कि मेरे फादर भी ही मुझे सुना दे थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी डेफ हो गई थी यहीं लाइग्वे सिकते जिकते हैं उसे हाथ नेक इन सारे बॉड़ी और्गंस के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को टेस्ट करने लग गए और फिर इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद वार-वार इंटिमेट होने लग गए एक रात इंट प्रविजमेंट नहीं चाहते हैं अगली रात हेंडी ने जॉन को अपने घर बर गुलाया था हेंडी के बेटी अपने एजुगेशन कंप्लिट करकर इंगलंड से वापस आई थी यह सब एकसा डिनर कर रहे थे हैंडी की बेटी का नाम है सिसल इंगलंड में यही के लोकल लो रही है सिसल वंडर करती है कि उन दोनों में या कोई भी फिलिंग्स डेवलप होकी हेंडी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी फिलिंग्स डेवलप होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक ट्रेडिशन है जान कहता है कि उन दोनों में फिलिंग्स डेवलप हो सकती है जैस एस रिसरच के लिए जौन उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थिए वो सलिमा की सामने आई उसकी फोटो ले हैं सलिमा को अच्छा नहीं लगता वो जौन सी जहती है कि इसे मना करो परूर जौन कुछ बोल नहीं पाया अजानक से रिवर के पास फ्लोट होते वह कुछ लोग आया एक डेंजरस बीमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यार्ट चुल में हो कहा रहा है तो इसी करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आये और सलीमा भी थी जाने से पहले एजी उसके पास आये मेरी वेटी बहुत ही एजुकेटर है वह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहो गया तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को बहुत ही अजीव लगा वो कुछ रिस्पोंस दे नहीं रहा था तो एजी कहती है जल्ली से इसके ल किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुस्सा थी उससे कहती है तुम भी बाक्यों की तरह ही हो जॉनों से पूशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहरती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हुँ जॉन समझ गया कि उस पर गुस्सा है अगले दिन ये सब उस विमारी को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुचे यहाँ पर और और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जॉन कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या ह तो एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बुलन साही ने उसे देख लिया था तो जॉन को बचा लेता है ये दोलों फिर उस आदमी का पीछा करते हैं उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जॉन समझ गया कि इस बिमारी की बीच पर चुकी थी जॉन ने इस वह सोजा तो रिलाइस करता है कि सलीम आने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोग को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीम आने भी खाया था पर इस लोग पोईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से खाते आ रहे उनकी डेथ हो जाती है अब यहां के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही डेंजरस है अगर उन्हें इसके बारे में पता चलेगा तो सारे लोग को मार डालें बोलन साय जौन से बुषता है कि क्या मुझे इन्हें सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों नहीं किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जौन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जौन ने रेलाइस किया कि सलीमा विमार थी उसके लिए बहुत ही लेंगे जौन ने सलीमा के बारे में जब हैंड्री से बात कि तो हैंड्री उस पर बहुत ही गुर्शा हो गया था वैता है ऐसा कुछ भी अलावड नहीं यह हमारी गवर्मेंट को डिस्रिस्पेक्ट होगी जौन सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एज तुमने ओफर नहीं ली तो उन मायनर्स को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुमें जेज में डाल दूँगा इसी के पैलल में सलीमा को भी ब्लैक मिल किया जाता है अगर उसने जौन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते हैं सलीमा मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जौन भागते वाक्ति उसके पास आया सलीमा उसे गहती है मैंने तुमसे कहा था इस सब पॉसिबल नहीं हिंड्री सलीमा और जौन को लास्ट चांज देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों पॉसिबलाकर करें हो जोनने जाल दिया जाएगा सलीमा को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अम इपसे कभी भी स्लीपिंग ऊठीETH जौन उसे triangles को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ते जौन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब सक जूछवर चुगा था जौन जाएगा वहाँ अने वर इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इन्हें मुवी दिखा जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सर्फ सलीमा को धून रहा था यह बार शील वो जॉन के साथ रात में इंटिमेट होना चाहती थी पर इस थौट को शेक नहीं कर पाती उसे कहती है मुझे तुम्हारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शाद ही हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी लाइफ में खुश है सिसिल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहा है जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के ले गया वहाँ पर एक और ऑफिसर है उसकी और कोई स्लीपिंग डिशनरी इस ऑफिसर का नाम था नेविल जॉन में नोटिस किया कि नेविल ने सिहा है तो एजी उनका observation कर रही थी उझे लगता है कि सिसिल और जॉन के बीच में उनकी relationship उतनी अच्छी नहीं यह सब बात कर रही थी तब ही जॉन ने इस सब सुन लिया वह अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर क अबने शेव से बात करता है कि हमारी meeting अरेंज करवाओ शेव ने औरेड़ी सलीमा से बात किय थी वर सलीमा जॉन से कुछ वे बात नहीं करना चाहती है एज जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाया जाता है जॉन सलीमा से कहता है कि हो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलन करनाते थे ही लोरी अपने बैटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बैटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जॉन को कंफरंट किया तो उससे सब को समर्ज में आ गया एजी कहती है मेरे हस्बंड हेंडरी की बेक स्लीविंग डिशनरी थी मैं ड बात को सिरेसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बैटे के साथ टाइम स्प्रेंट करने लगता था ये बात जब बोलन साय को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके घर पर पहुश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता ह अब ये इंसिडन बहुत ही सीरेस है हेंडरी कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुम्हारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन कहता है का अगर तुम्हारी ऐसी और को डॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते है हेंडरी ने का य आजाता है हेंड्री के कहने पर हेंड्री के फोस में जॉन को बोलंसाय को डेट की सजा दिनी पड़ी वह अगली दिन बोलंसाय को हैंग करने वाले थे पर बोलंसाय नहीं एक बाद जॉन की जान बचाई थी रात में जाकर उसे छुड़ा रेता है कहता है यहां से दूर भाग जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेविल के पास जाने के लिए के लिए एज उसकी स्लिपिंग डिक्ष्णरी उसे ब्लैकमेल कर रही थी कि अगर सलीमा ने एरसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात दोनों भागने वाले थे पर इसे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं प्रेग्नन्ट हूँ वो आज बहुत ही खुछ थी और जॉन बहुत ही जादा कन्फियूस्थ हो कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जो सलीमा और नेविल अकेले थे तो नेविल सलीमा को जबरदसी करने लग गया सलीमा ने नेविल को बहुत मारा फाइनली वहाँ के शेफ की मदद से वो नेविल को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेविल उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैलल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सीसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं जा सकता पर इस सब बार सीसिल को पता चले गई ये लेटर ओपर थी है उसे बात करती है उसने का कि मेरी मर्दर डरती थी इसी वज़े से हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से कुछ नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोईस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्राइवरिटी नहीं देते है सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पुरी तरीके से मुझे पैर नहीं करता सिजिल हो फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएगा वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से वो लेट हो गया सलीमा खुल लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकनों के जौन उनकी जगह पर लेट पोशता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेह फ्रेइंड जौन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहाता उसे ढून दो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को देती उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीवा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंड्री उसके फादर है हेंड्री जब गर पर आये तो एजि उस पर बहुत गुसा थी कहती है किसी तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेन्री करता है मैं मेरी बेटियों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूं वो इस सारी बात को दबा देगा यहां में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब आज ही बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को ओर्डर दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जॉन ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एई दुसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंड थी उसने जाओन को हतकरिया पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग भावर भोश गया यह वही लोग है जिनको मरने से जाओन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जौन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ कुझे किसी भी चीज की ज़रुवत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे इसी मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा वे बहुत सारी मुवी लेकर आते रहतो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल मुट्वीशन आइकों नामने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक निमोल के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये